Hello Everyone, Welcome to MFG My Food Gully Burger और पीज़ा दोनों का मज़ा एक साथ चाहिए तो चलिए फिर बनाते हैं Super Delicious Dominos Style Premium Burger Pizza और वो भी सर्फ 15 मिनिट में सबसे पहले हम मज़ेदा फिलिंग बनाएंगे तो उसके लिए 2 चमच तेल गर्म कर ले अब हम इसमें एक चमच बारी कटी हुई लैसून आट करेंगे और कुछ सकेंड्स के लिए सौटे कर लेंगे अब हम इसमें प्याज आट करेंगे प्याज को ऐसे रफली चौप कर ले और एक से दो मिनट के लिए सौटे कर ले फ्लेम को low to medium रखना है अब हम इसमें 1-4 cup गाजर और शिम्ला मिट्स आट करेंगे शिम्ला मिट्स को ऐसे क्यूब्स में कट कर ले आपके पास स्वीट कॉन है तो आप वो भी 1-4 cup आट कर सकते हो अब हमें सबजियों को 2-3 मिनट के लिए सौटे कर लेना है अब हम 1-4 cup टमाटर आट करेंगे और 1-2 मिनट के लिए फ्राइ कर लेंगे अब हम इसमें आधी चम्मच कालि मिट्स का पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, दो बड़े चम्मच पीजा सॉस और एक बड़ा चम्मच टमेटो केचप आट करेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर आपके पास पीजा सॉस नहीं है तो आप एक चम्मस टमेटो सॉस, चिली सॉस और सेज़वन चटनी को मिक्स करके यूज कर सकते हो अब हम इसमें पनीर क्यूब्स आट करेंगे फिलिंग को और भी मज़ेदार बनाने के लिए अगर आपके पास पनीर नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हो अब हम इसमें थोड़े से ओरिगैनो, चिली फ्लेक्स, पीजा मिक्स और पेरी-पेरी आट करेंगे जो भी इंग्रीडियंट्स मैं यूज कर रही हूँ, उन सब का लिंग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है अगर आपको कुछ भी पर्चेस करना हो, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक करें अब हम बस इन सब को एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और फिलिंग बिल्कुल रेड़ी है अब जो मैं स्टेप्स बताऊंगी वो बहुत इंपोर्टेंट है तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप्ट ना करें और एंड तक जरूर देखे अब हम बन को कट करेंगे और दो बडे चमझ मायोनीज आड करेंगे अगर आपके पास मायोनीज नहीं है तो आप चीज श्प्रेड भी यूज कर सकते हो अब जो हमने फिलिंग बनाया था वह दो बड़े चमझ आड कर दे और थोड़ा कम जादा आप कर सकते हो अब हमें बहुत सारा चीज आड़ करना है, चीज आड़ करने में बिलकुल भी कंजूसी ना करें, चीज बर्गर पीजा को और भी मज़ेदार बनाता है तो जरूर से आड़ करें, अब हम थोड़े से चिली फ्लेक्स और एगयनो और पेरी-पेरी स्प्रिंकल कर देंगे, और अगर आपको चीज नहीं पसंद है तो आप थोड़ा कम भी आड़ कर सकते हो, अब हम थोड़े से चिली फ्लेक्स और ओर इगयनो स्प्रिंकल कर देंगे, अगर आपके पास चीज नहीं है तो आप चीज स्लाइस भी आड़ कर सकते हो, अब हम एक पैन में 1-4 टीस्पून ब आज मिनट तक बर्गर पीज़ा को बेक होने दे और चीज को अच्छे से मेल्ट होने दे और यह देखिए कितने अच्छे से चीज मेल्ट हुआ है और बहुत ही मज़ेदार लग रहा है ना, खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है, आप जरूर से आज की रेसिपी ट्र